बिग बस 17 से बाहर आने के बाद समर जुरेल खबरों में बने हुए हैं शो के दूसरे हपते में उन्होंने बतोर वाइल कार्ट घर में एंट्री की थी समर ने बिग बस में अपनी जर्नी के दोरान दर्सकों को खूब एंटरेटेन किया लेकिन एक गलती उन पर भारी पड़ गई अविशेक कुमार के साथ समर जुरेल के थपड़ कांड ने उनकी पैपुलेरिटी को काफी कम कर दिया नतीजा ये हुआ कि इस बार नॉमिनेट होने के बाद उन्हें सबसे कम वोट मिले और चिन्टू बिग बस से बाहर हो गए बिग बस 17 के घर में थपड कांड को लेकर सलमान खान ने कुछ भी कहा हो समर ने कभी दी अपनी गलती नहीं मानी उन्होंने हमेशा कहा कि अभिशेक को घर में वापस आने नहीं देना चाहिए था क्योंकि उन्होंने शोगा नियम थोड़ा था वहीं अब चिन्टू अभिशेक कुमार को हीरो बता रहे हैं समर जुरेल ने एलिमिनेशन के बाद एक इंट्रिवू दिया और घर के अंदर की कई बाते बताई इस दोरान उनसे थपड़ कान के बाद अभिशेक को हीरो बनाने को लेकर सवाल किया गया जवाब देते हुए समर ने कहा कि उन्होंने किसी को हीरो नहीं बनाया वो पहले से ही हीरो रहे होंगे समर जुरेल ने अभिशेक कुमार को लेकर कहा जनता को लगा होगा कि वो हीरो है इसलिए उसे हीरो बनाया होगा कोई किसी को हीरो नहीं बनाता उसमें क्वालिटी होगी इसलिए वो हीरो बना इसे में कोई बात है तो पहले भी रही होगी और अब भी है समर जुरेल के अब इसे कुमार के प्रती इस स्टेटमेंट पर आपका क्या कहना है कॉमेंट कर हमें जरूर बताए बॉलिबुड और एंटर्टेन्मेंट की खबरों के लिए देखते रही है एब भी एंटर्टेन्मेंट